दोस्तों, अब सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ हथियार और भारत की तरफ से खरीदा गया हथियार फिलहाल वेस्टर्न मीडिया का इंटरेस्ट का केंद्र बना हुआ है। जब भी भारत की तरफ से कोई नए हथियार को खरीदा जाता है या फिर टेस्ट किया जाता है तो कई हफ्तों तक वेस्टर्न मीडिया के अंदर केवल मात्र उसी हथियार को लेकर चर्चा किया जाता है। और दोस्तों, ऐसे में अगर भारत की तरफ से किसी एक नए और बड़े हथियार को एक्सपोर्ट किया जाता है तो आप समझ सकते होंगे कि वेस्टर्न मीडिया के अंदर इसे लेकर परेशानी कितना अधिक होगा। और दोस्तों, अब ऐसे ही परेशानी से वेस्टर्न मीडिया अब पूरी तरीके से घिर गया है, खास करके भारत के द्वारा जिस तरीके से ब्रह्मोस मिसाइल का निर्माण किया गया है और जिस तरीके से ब्रह्मोस मिसाइलों को एक्सपोर्ट किया जा रहा है, उससे अब वेस्टर्न मीडिया काफी अधिक परेशान है। खास करके अगर देखा जाए तो भारत की तरफ से जिस तरीके से ब्रह्मोस मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने को लेकर तैयारी किया जा रहा है, उसे लेके पिछले कुछ हफ्तों के अंदर कई सारे अलग अलग मीडिया आउटलेट में अलग अलग खबर आ चुका है। लेकिन इन सभी खबरों में अगर किसी एक खबर के ऊपर सबसे अधिक चर्चा हो रहा है तो वो है मलेशिया में आयोजित एग्जीबिशन के दरमियान भारत की तरफ से ब्रह्मोस मिसाइलों को मलेशिया ले जाना और रिपोर्टों के मुताबिक इन मिसाइलों का जो ऑफर है वो मलेशिया के आर्म फोर्सेस को करना। ब्रिटेन के जेंस मीडिया हाउस के एक आर्टिकल में दावा किया गया है कि भारत और रशिया के ज्वाइंट वेंचर में जिन ब्रह्मोस मिसाइलों को भारत की तरफ से तैयार किया गया है, असल में उन मिसाइलों को ब्रह्मोस एरोस्पेस के तरफ से छह से लेकर नौ मई के दरमियान कुआलालंपुर मलेशिया में आयोजित डिफेंस सर्विस एशिया 2024 एग्जीबिशन के दरमियान ले जाया गया है। और जेंस मीडिया हाउस के आर्टिकल में यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत के द्वारा इस एग्जीबिशन के थ्रू अपने ब्रह्मोस मिसाइलों को साउथ ईस्ट एशिया और साउथ एशिया के कई सारे देशों के सामने ऑफर के तहत भी रखा गया। इवन दोस्तों, जेंस मीडिया हाउस के आर्टिकल में यह भी दावा किया जा रहा है कि इस एग्जीबिशन के दरमियान ब्रह्मोस एरोस्पेस के स्पोक्स पर्सन के तरफ से जेंस मीडिया हाउस के अधिकारी को इंटरव्यू देते हुए ये भी कहा गया है कि फिलहाल ब्रह्मोस एरोस्पेस के द्वारा इन मिसाइलों का ऑफर साउथ और साउथ ईस्ट एशिया के देश के रूप में इंडोनेशिया, मलेशिया और वियतनाम के सामने रखा गया है। इवन ब्रह्मोस एरोस्पेस के स्पोक्स पर्सन के तरफ से ये भी बताया गया है कि उनके द्वारा कुछ देशों के साथ ब्रह्मोस मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर बातचीत किया जा रहा है और वो देश भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदने को लेकर काफी अधिक इंटरेस्टेड भी है। इवन जेंस मीडिया हाउस के आर्टिकल में ये भी दावा किया जा रहा है कि मलेशिया और इंडोनेशिया असल में भारत से ब्रह्मोस मिसाइल के एयर लॉन्च वर्जन मतलब ब्रह्मोस ए मिसाइलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है, जो कि इन देशों के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सुखोई थर्टी जैसे एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट किया जा सकेगा। और वियतनाम के तरफ से बताया जा रहा है कि ब्रह्मोस मिसाइलों के शोर बेस्ड एंटीशिप मिसाइल मतलब जमीन से दागे जाने वाले एंटीशिप मिसाइलों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। और साउथ चाइना सी के अंदर जिस तरीके से चाइना के एग्रेशन बढ़ते जा रहा है, असल में उसे ही काउंटर करने के लिए इन देशों के तरफ से ब्रह्मोस को एक ऑल्टरनेटिव हथियार के रूप में भी देखा जा रहा है। इवन ब्रह्मोस एरोस्पेस के स्पोक्स पर्सन के तरफ से जेंस मीडिया हाउस को ये भी बताया गया है कि भारत के द्वारा फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइलों के डिलीवरी भी शुरू कर दिया गया है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि फिलहाल जो फिलीपींस है वो दुनिया का पहला ऐसा देश बना जो कि ब्रह्मोस मिसाइलों को भारत से खरीदा। हालांकि इंडियन आर्म फोर्सेस में भी इन मिसाइलों को लंबे समय से इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन फिलीपींस इन मिसाइलों का पहला एक्सपोर्ट कस्टमर है।
जबकि देखा जाए तो फिलीपींस मरीन्स की तरफ से ही ब्रह्मोस मिसाइलों के शोर बेस्ड एंटीशिप वेरिएंटों को खरीदा गया है, जबकि अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि फिलीपींस मरीन के साथ साथ अब फिलीपींस आर्मी भी भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है। और फिलीपींस मरीन के द्वारा असल में साल 2022 में करीब करीब 375 मिलियन डॉलर के लागत से तीन शोर बेस्ड एंटीशिप वेरिएंट के ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदा गया है और ब्रह्मोस एरोस्पेस के तरफ से टाइम फ्रेम के अंतर्गत मतलब टाइम के तहत इन मिसाइलों की डिलीवरी किया जा रहा है। हालांकि कुछ खबरों में दावा किया जा रहा था कि मिसाइलों के डिलीवरी में थोड़ा डिले हुआ है, लेकिन वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि ये डिले असल में भारत की तरफ से नहीं हुआ, बल्कि मिसाइलों को तैनात करने के लिए जो फैसिलिटीज निर्माण किया जा रहा था वहां पे वेदर कंडीशन खराब होने के कारण, मतलब अधिक मात्रा में बारिश होने के कारण फैसिलिटी तैयार नहीं हो सका, जिन वजह से इन मिसाइलों के डिलीवरी तय समय पे नहीं हो सका। पर अब फैसिलिटी तैयार हो गया है और यहाँ पे ब्रह्मोस मिसाइलों को किसी भी वेदर कंडीशन में किसी भी तरीके से डिप्लॉय किया जा सकता है। दूसरी तरफ दोस्तों आप लोगों को ये भी बता दूं कि फिलीपींस के तरफ से जो तीन ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदा गया है उनमें से हर एक ब्रह्मोस मिसाइल के जो सिस्टम है उसमें कम से कम तीन मोबाइल फायरिंग यूनिट, एक mobile command and control vehicle, एक रडार और एक सपोर्ट व्हीकल रहता है। और हर एक मोबाइल फायरिंग यूनिट में कम से कम तीन मिसाइल रहता है जो कि करीब करीब 290 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है। जबकि इसके अलावा अगर ब्रह्मोस मिसाइलों को देखा जाए तो ये मार्क 2.8 मतलब ध्वनि के रफ्तार से लगभग लगभग तीन गुना अधिक रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और करीब करीब तीन से चार मीटर के हाइट से शुरू करके करीब करीब पंद्रह किलोमीटर के हाइट में भी उड़ान भर सकता है। और दोस्तों ये जो तीन से चार मीटर का हाइट है असल में इस हाइट को मिसाइल के सी स्क्रीमिंग हाइट कहा जाता है और इस हाइट में उड़ान भरने पे मिसाइलों को रडारों के द्वारा देख पाना लगभग लगभग नामुमकिन है। और दोस्तों मिसाइलों के ये अदृश्य हो पाना, पिन पॉइंट एक्यूरेसी और सुपरसोनिक रफ्तार के कारण ही इन मिसाइलों को सबसे खतरनाक तरीन मिसाइल के रूप में देखा जाता है और चाइना भी इन कारणों की वजह से ब्रह्मोस मिसाइल से काफी अधिक डरता है। और शायद यही कारण है जिसके वजह से साउथ ईस्ट एशिया के देशों के अंदर ब्रह्मोस मिसाइलों को लेकर इंटरेस्ट काफी अधिक है, क्योंकि यहाँ पे चाइना का जो एग्रेशन है वो साउथ चाइना सी में लगातार बढ़ रहा है और उसे काउंटर करने के लिए ब्रह्मोस से बेहतर हथियार कुछ और नहीं हो सकता। पर दोस्तों ब्रह्मोस मिसाइलों के इस एक्सपोर्ट से शायद वेस्टर्न देश खुश नहीं है और यही जो नाराजगी है ये धीरे धीरे करके अब इस तरीके के कई सारे अलग अलग वेस्टर्न मीडिया हाउस के आर्टिकल में खुल के आगे आ रहा है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे भारत ब्रह्मोस मिसाइलों को एक्सपोर्ट करके लगातार अपने इन्फ्लुएंस को साउथ ईस्ट एशिया के अंदर बढ़ा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ इटली के तरफ से अब और अतिरिक्त मात्रा में यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर अपना अलग से डिसीजन ले लिया गया। मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इटली अपने एयरफोर्स के बेड़े को और मजबूत करने के लिए एडिशनल यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों को खरीदने जा रहा है और इटली के गवर्नमेंट के तरफ से साल 2024 के जो थर्ड क्वार्टर है, मतलब आने वाले कुछ महीनों के अंदर इसे लेके अप्रूवल भी दे दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों इटली एडिशनल एयरक्राफ्टों को खरीदने जा रहा है, इसके बारे में जानकारी पहले ही बीएई सिस्टम्स के अधिकारियों के तरफ से दे दिया गया था और रिपोर्ट के मुताबिक I Q P इंटरनेशनल फाइटर कॉन्फ्रेंस के दरमियान नवंबर 2023 में ही बीएई सिस्टम्स के वरिष्ठ अधिकारियों के तरफ से इस बारे में जहां पे जानकारी दिया गया था, तो वहीं पे 14 मई के दिन फिर से एक बार बीएई सिस्टम्स के तरफ से ये कंफर्म किया गया है कि इटली जो 96 यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल कर रहा है उसमें और एयरक्राफ्टों का बढ़ोतरी करने जा रहा है। हालांकि फिलहाल 96 एयरक्राफ्टों में से करीब करीब 94 ऐसे एयरक्राफ्ट है जो कि इटालियन एयरफोर्स में ऑपरेशनल है। हालांकि दोस्तों बीएई सिस्टम्स के अधिकारियों के तरफ से इटली के रिक्वायरमेंट को लेकर कोई डिटेल जानकारी नहीं दिया गया है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्टों में ये बताया जा रहा है कि शायद इटली के द्वारा करीब करीब 24 एडिशनल एयरक्राफ्टों को खरीदा जा सकता है जो कि पुराने हो चुके टॉर्नेडो स्ट्राइक एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। हालांकि इटली के बेड़े को अगर देखा जाए तो यहाँ पे काफी बड़े मात्रा में टॉर्नेडो एयरक्राफ्टों का उपयोग हो रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक इटली के पास 28 multi role Tornado, 13 electronic warfare Tornado और कुछ ट्विन सीटेड टॉर्नेडो एयरक्राफ्ट है और इटली इनमें से कम से कम 26 एयरक्राफ्टों को जहां पे रिप्लेस करना चाहता है। तो वहीं पे रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि शायद कुछ एयरक्राफ्टों को पुराने यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्टों के द्वारा भी रिप्लेस किया जाए। जबकि आप लोगों के जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि कुछ समय पहले जानकारी दिया गया था कि इटली असल में अपने बेड़े के टॉर्नेडो एयरक्राफ्टों को एफ थर्टी फाइव एयरक्राफ्टों के द्वारा रिप्लेस करना चाहता है और इटली के बेड़े में फिलहाल 24 F thirty five A conventional take off and landing variant aircraft जहां पे है, तो वहीं पे करीब करीब दो एफ थर्टी फाइव बी मतलब short take off and vertical landing variant है। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक इटली के द्वारा 60 एफ थर्टी फाइव ए और 15 एफ थर्टी फाइव बी एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर ऑर्डर प्लेस किया गया है। और इसके बाद अगर अतिरिक्त और 24 यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्ट को खरीदा जाता है तो दोस्तों इटली के बेड़े में कम से कम 120 यूरोफाइटर टाइफून एयरक्राफ्ट और 75 के आसपास एफ थर्टी फाइव जैसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्ट होगा, जिससे कि यूरोप के अंदर इटली के एयरफोर्स को भी एक one of the strongest air force के रूप में देखा जाएगा। हालांकि कुछ एक्सपर्टों का मानना यह है कि इटली के तरफ से अपने एयरफोर्स के बेड़े को मजबूत इसलिए भी बनाया जा रहा है क्योंकि यूरोप के ऊपर एक लड़ाई का खतरा मंडरा रहा है और जब से यूक्रेन और रशिया का लड़ाई शुरू हुआ है तब से यूरोप के जो बॉर्डर है वो भी सुरक्षित नहीं है और इन कारणों के वजह से कई सारे यूरोपियन देशों के द्वारा जहां पे अपने मिलिट्री बजट को जहां पे इंक्रीज किया जा रहा है तो वहीं पे हथियारों की खरीदारी के ऊपर भी जो फोकस है उसे काफी केंद्रित किया गया है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के ब्रह्मोस मिसाइलों के एक्सपोर्ट को लेकर वेस्टर्न मीडिया के अंदर इतना जलन क्यों है? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।